Chanakya IAS academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे यूनेस्को साइट्स के बारे में। भारत की तीन सांस्कृतिक जगहों को यूनेस्को के विश्व धरोहर की संभावित लिस्ट में शामिल किया गया है। इसमें Modhera का सूर्य मंदिर, Gujarat का ऐतिहासिक बड़नगर और Tripura में Unakoti की चट्टानों को काट कर बनाई गई मूर्तियां शामिल हैं। ये जानकारी भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने दी है। अब हम बात करेंगे यूनेस्को की लिस्ट में भारत की कितनी जगह है। यूनेस्को की अस्थायी विरासत लिस्ट उन संपत्तियों की लिस्ट है जिन पर हर राज्य की सरकार नामांकन के लिए विचार करना चाहती है। हालांकि किसी भी सांस्कृतिक, प्राकृतिक या मिश्रित विरासत स्थल को यूनेस्को की विश्व विरासत लिस्ट में शामिल करने के लिए अस्थायी सूची में किसी साइट को जोड़ना एक आवश्यक शर्त होता है। अस्थायी लिस्ट में इसका स्थान इस बात की गारंटी नहीं होता कि इसे लिस्ट में शामिल किया जाएगा। भारत के पास अब यूनेस्को की अस्थायी लिस्ट में बावन जगह है जो भारत की विविध सांस्कृतिक और प्राकृतिक संपदा से संबंधित है। पिछले साल भारत ने इस लिस्ट में छह साइटों को जोड़ने का प्रस्ताव पेश किया था। इसमें सतपुड़ा टाइगर रिजर्व, वाराणसी के ऐतिहासिक शहर के फेमस रिवर फ्रंट, हायर बैकल के महापाषाण स्थल, महाराष्ट्र में मराठा सैन्य वास्तुकला, नर्मदा घाटी जबलपुर में भेड़ा घाट, लमेटा घाट और कांचीपुरम के मंदिर शामिल हैं। अब हम सबसे पहले बात करेंगे बड़नगर के बारे में, यानी कि बड़नगर शहर के बारे में, जो कि Gujarat में है। Gujarat का बड़नगर एक छोटा सा शहर है। बड़नगर में खुदाई में बौद्ध काल के अवशेष मिले हैं, जिसमें गुप्त काल की बुद्ध की प्रतिमा, खोल चूड़ियां, कलाकृतियां और स्तूप मिले हैं। मेहसाणा जिले के बड़गांव का 2500 साल पुराना इतिहास है और खुदाई के दौरान इसने कई दिलचस्प पुरातात्विक स्थलों की खोज की है। इन खुदाइयों में हड़प्पा संस्कृति के निशान हैं। शहर को चमत्कारपुर, आनंदपुर, अनर्थपुर, वृद्धानगर जैसे नामों से पुकारा जाता है। चमत्कारपुर नाम, जिसका अर्थ है चमत्कारी शहर, इसके राजा के कारण दिया गया है, जो इसके शक्ति तीर्थ के जादुई जल में स्नान करके कुष्ठ रोग से ठीक हो गए थे। यह बाद में महाभारत युग के दौरान एक समृद्ध राज्य के रूप में अनर्थपुर के रूप में जाना जाने लगा। चीनी यात्री हेनसांग की यात्रा वृतांतों में भी इसका उल्लेख मिलता है। क्योंकि यहाँ के राजा सोलंकी थे, तो सोलंकी विरासत और संस्कृति के विकास और संरक्षण की इच्छा रखने वाले शक्तिशाली शासकों के राज्य के रूप में भी इसे जाना जाता है। उन्होंने नगर की सुरक्षा के लिए छह द्वार बनवाए थे। सोलंकी राजाओं ने राज्य भर में और बड़गांव में कई मंदिर, बाव, महल, कुंड, कुएं, सड़कें और स्कूल बनवाए थे। इस शहर पर कई बार मुगलों का हमला हुआ था और ये सब भी मुगलों के हमले में फिर से नष्ट कर दिए गए, जिनका बाद में पुनरुद्धार करवाया गया था।
अब हम बात करेंगे सूर्य मंदिर Modhera के बारे में। Modhera सूर्य मंदिर Gujarat के पाटन नामक स्थान से 30 किलोमीटर दूर दक्षिण की ओर Modhera गांव में निर्मित है। ईरानी शैली में बने इस मंदिर को सोलंकी वंश के राजा भीमदेव प्रथम ने 1026 ईस्वी में दो हिस्सों में बनवाया था, जिसमें पहला हिस्सा गर्भगृह और दूसरा सभा मंडप का है। गर्भगृह के अंदर की लंबाई इक्यावन फुट 9 इंच और चौड़ाई 25 फुट 8 इंच है। मंदिर के सभा मंडल में कुल बावन स्तंभ है। इन स्तंभों पर विभिन्न देवी देवताओं के चित्रों के अलावा रामायण और महाभारत के प्रसंगों को बेहतरीन कारीगरी के साथ दिखाया गया है। Modhera के मंदिर का जिक्र कई पुराणों में भी आता है, जैसे कि स्कंद पुराण और ब्रह्म पुराण, जिसमें कहा गया है कि प्राचीन काल में Modhera के आसपास का पूरा क्षेत्र धर्मरण्य के नाम से जाना जाता था। अलाउद्दीन खिलजी के हमले ने मंदिर को खंडित कर दिया था। फिलहाल इसे भारतीय पुरातत्व विभाग ने इस मंदिर को अपने संरक्षण में ले रखा है। अब हम बात करेंगे Tripura में उनाकोटी के बारे में। उनाकोटी पहाड़ी एक मूर्तिकला प्रतीक और प्राचीन शैव स्थान है, जहां लगभग निन्यानवे लाख निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे पत्थरों पर देवी देवताओं की मूर्तियां और चित्र उकेरे गए हैं। यह पूजा का एक स्थान है जहां बड़ी-बड़ी चट्टानें शिव का उत्सव मनाती हैं। उनाकोटी का शाब्दिक अर्थ हिंदी और बंगाली में एक करोड़ कम या कोटि है। स्थानीय कोकबोरोक भाषा में इसे सुब्रई खुंग कहते हैं। यह उत्तर पूर्वी भारतीय राज्य Tripura के केला शहर उपखंड में उनाकोटी जिले का प्रमुख पर्यटन स्थल है। उनाकोटी में पाए गए चित्र दो प्रकार के होते हैं, अर्थात चट्टानों पर खुदी हुई आकृतियां और पत्थर की मूर्तियां। रोकट नक्काशियों के बीच केंद्रीय शिव सर और विशाल गणेश की आकृतियां विशेष उल्लेख के योग्य हैं। उन्ना कोटीश्वर काल भैरव के रूप में जाना जाने वाला केंद्रीय शिव सर लगभग 30 फीट ऊंचा है, जिसमें एक कशीदाकारी सिर पोशाक भी शामिल है जो स्वयं 10 फीट ऊंची है। अगर बात की जाए यूनेस्को की, तो संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष एजेंसी है, जिसका उद्देश्य शिक्षा, कला, विज्ञान और संस्कृति में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के माध्यम से विश्व शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देना है। इसके एक सौ तिरानवे सदस्य राज्य और 12 सहयोगी सदस्य हैं। साथ ही गैर सरकारी, अंतर सरकारी और निजी क्षेत्र में भागीदारी है। इसका मुख्यालय फ्रांस के पेरिस में है और वर्ल्ड हेरिटेज सेंटर में इसका मुख्यालय है। इसके अलावा तिरपन क्षेत्रीय कार्यालय और एक राष्ट्रीय आयोग है जो इसके वैश्विक जनादेश की सुविधा प्रदान करते हैं। यूनेस्को की स्थापना 1945 में बौद्धिक सहयोग पर राष्ट्र संघ की अंतर्राष्ट्रीय समिति के उत्तराधिकारी के रूप में की गई थी। इसका संविधान एजेंसी के लक्ष्यों, शासी संरचना और संचालन ढांचे को स्थापित करता है। यूनेस्को का संस्थापक मिशन, जिसे द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान आकार दिया गया था, राष्ट्रों के बीच सहयोग और संवाद को सुविधाजनक बनाकर शांति, सतत विकास और मानवाधिकारों को आगे बढ़ाना है। यह पांच प्रमुख कार्यक्रम क्षेत्रों के माध्यम से इस उद्देश्य को अपनाता है या पूरा करता है। वो पांच उद्देश्य है या पांच कार्यक्रम है: शिक्षा, प्राकृतिक विज्ञान, सामाजिक मानव विज्ञान, संस्कृति और संचार या सूचना। इसके साथ ही हमारा आज का ये टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.